इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और LIFETIME FREE CREDIT CARD के बारे में। यह जो LIFETIME FREE CREDIT CARD है यह एक आईसीआईसीआई बैंक का है। आईसीआईसीआई बैंक का इंस्टेंट प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड है। ये जो क्रेडिट कार्ड है ये आपका LIFETIME FREE CREDIT CARD है। मैं आपको इससे भी पहले मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं जिसमें आपको LIFETIME FREE CREDIT CARD के बारे में डिस्कस किया है। तो इस LIFETIME FREE CREDIT CARD के बारे में आपके साथ benefit, feature, fee and charges, eligibility criteria क्या है, ऑल द इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। सबसे पहले ये बता दूं कि ये जो क्रेडिट कार्ड है यह एक एफडी डिपॉजिट पर भी मिल जाता है। आप चाहे तो आप, अगर आप स्टूडेंट हो या आप कोई काम नहीं करते या आप जहाँ पे वर्क करते हो सैलरी स्लिप बैंक के स्टेटमेंट नहीं मिलता है, तो उस कंडीशन में आप इस वाले क्रेडिट कार्ड को लेकर अपना यूज कर सकते हो, जो कि एक एफडी पे आपको मिलता है। ठीक है, तो इसके बारे में ऑल द इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले जान लेते हैं ये जो क्रेडिट कार्ड, ये क्रेडिट कार्ड में फीचर क्या है। तो सबसे पहले ही बात करेंगे इस क्रेडिट कार्ड के बेनिफिट एंड फीचर के बारे में। तो सबसे पहले जो ये बेनिफिट है, जो फीचर है, ये है कि ये जो क्रेडिट कार्ड है आपको एफडी पे तो मिलता ही है, प्लस में अगर आपको एफडी पे जो मिलता है उस पर आप अर्न कर सकते हो इंटरेस्ट भी। ये इंटरेस्ट आपको मिल जाता है कितने, अगर आप नहीं जानना चाह, नहीं जानते हो कि इंटरेस्ट कितनी मिलती है, प्रीवियस हमारा वीडियो देख सकते हो, मैं क-, आपको अपलोड किया हूँ जो भी एफडी पे जो भी इंटरेस्ट देता है उसके रिगार्डिंग, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख सकते हो। अदरवाइज ये मैं यहीं पे क्लियर कर दूं कि आपको फाइव टू सिक्स परसेंट के बीच में आपको मिल जाता है इंटरेस्ट। आप अगर आईसीआईसीआई बैंक के एफडी करवाते हो और उस पर आपको ये कार्ड भी मिल जाता है और उस पर भी इंटरेस्ट मिलता है, तो दोनों तरफ से आपको बेनिफिट है। और दूसरा आपको क्या है कि अगर आप इस कार्ड को लेते हो, हंड्रेड रुपीज़ का स्पेंड करते हो कहीं पे भी जगह आप इंक्लूडिंग द फ्यूल, तो आपको हंड्रेड रुपीज़ पे टू पे बैक देता है। और इसके वन पे बैक की वैल्यू फिफ्टी पैसे के आसपास होती है, अदरवाइज कहीं कहीं जगह पे आपको वन रुपीज़ की भी हो जाती है। तो ये तो आपको रहा सेकंड पॉइंट। जो थर्ड पॉइंट ये है कि ये जो क्रेडिट, ये जो क्रेडिट कार्ड है, इस क्रेडिट कार्ड से अगर आप बुक माई शो पे जाकर मूवी टिकट बाई करते हो, अगर आप टू मूवी टिकट बाई करते हो तो आपको अप टू हंड्रेड रुपीज़ तक का आपको डिस्काउंट मिल सकती है। ये मैंने अप टू इसलिए बताया कि ये जो ऑफर है हमेशा कुछ ना कुछ जगह चेंज होता रहता है, तो इसीलिए आपको हंड्रेड रुपीज़ तक का आपको ऑफ मिल जाती है। अगला जो पॉइंट्स ये है कि ये जो क्रेडिट कार्ड आप लेते हो, अगर आपका क्रेडिट स्कोर बहुत ही ज़्यादा ख़राब है या क्रेडिट स्कोर अगर आप बनाना चाहते हो स्टार्टिंग से, तो आपके लिए ये परफेक्ट क्रेडिट कार्ड होने वाला है, क्योंकि ये क्रेडिट कार्ड आपका क्रेडिट स्कोर को इम्प्रूव करके देता है। अगला जो क्रेडिट कार्ड है, ये अगला जो पॉइंट्स है, ये जो क्रेडिट कार्ड है आपको इंटरेस्ट एंड इन पे आपको जो फाइनेंशियल चार्जेस जो लगाता है वो four point four nine percent का लगाता है। अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को लेते हो, फाइनेंस अगर आप पैसे निकालते हो, सपोर्टेड ई एम आई करवाते हो, तो उस कंडीशन पे आपको ये सारी इंटरेस्ट लगती है। ठीक है, और बात की जाए तो ये जो क्रेडिट कार्ड है ये तो आपका LIFETIME FREE है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। और एक चीज़ और भी सबसे अच्छा जो चीज़ इसमें है कि वन परसेंट का आपको फ्यूल सुपर वेवर चार्ज मिलता है। अगर आप अप टू फोर थाउजेंड तक का ट्रांजेक्शन करते हो H P C L petrol pump पे। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये क्रेडिट कार्ड उतना तो खास बेनिफिट नहीं दे रहा है, लेकिन फिर भी अगर आपको एफडी पे मिल रहा है तो आपके लिए अच्छा होगा। अगर आपका क्रेडिट स्कोर नहीं है तो आपके लिए अच्छा क्रेडिट कार्ड होगा, आप ले सकते हो। अदरवाइज अगर आप, आपकी सैलरी आती है तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड भी आती है या फिफ्टीन थाउजेंड भी आती है, तो मैंने ऐसे वीडियो बना रखा है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ वाली, ट्वेल्व ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ जिनकी सैलरी आती है उनके लिए कौन सा अच्छा कार्ड है, तो आप हमारे चैनल्स के प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हो, बहुत सारे आपको क्रेडिट कार्ड के वीडियो मिल जाएगी, वो क्रेडिट कार्ड आप यूज कर सकते हो अगर आप सैलरीड पर्सन हो तो। अगर लेकिन आप स्टार्टिंग में कोई भी बिगनर हो, अगर आप क्रेडिट कार्ड अभी तक आपने यूज नहीं किया है तो ये क्रेडिट कार्ड आप ले सकते हो। या पहले से कोई क्रेडिट कार्ड ले रहे हो आप, एडॉन में कोई क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हो तो आपके लिए ये क्रेडिट कार्ड अच्छा होने वाला है। अब जानते हैं इस क्रेडिट कार्ड की फ़ी एंड चार्जेस के बारे में। ये तो रही अच्छाई, अब क्या है इस क्रेडिट कार्ड की बुराई, ये भी जानेंगे इस, इसी वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल के बेल आइकन को जरूर दबाइए, क्योंकि हम आपके लिए फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो एवं वेबसाइट डेवलपमेंट से रिलेटेड वीडियो एवं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आपके लिए बैक टू बैक लाते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को जरूर दबा देना। अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड की फ़ी एंड चार्जेस के बारे में कि ये जो क्रेडिट कार्ड है क्या फ़ी है, होता है, क्या चार्जेस है। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि ये जो क्रेडिट कार्ड है आपका LIFETIME FREE होता है, लेकिन इसमें फाइनेंशियल चार्ज मैंने पहले ही बता दिया है two point five four nine percent का आपको होता है। एनम देखा जाए तो ये ईयरली बेसिस पर twenty nine point double eight percent का होता है, जो कि एक तरह से ओवरऑल देखा जाए तो ठीक है बाकी सारे बैंकों से लेकर। अगर वही आप देखते हो ओवर लिमिट की चार्जेस, जो ओवर लिमिट के चार्जेस है, अगर आप ओवर लिमिट अगर आप यूज कर लेते हो मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ भी, तो आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट का आपका चार्ज लग जाता है। मिनिमम आपका फाइव हंड्रेड रुपीज़ का तो चार्ज लगता ही लगता है, ठीक है। अगर आप वही अगर आप ऑटो डेबिट का ऑप्शन आपने बैलेंस ऑटो डेबिट का ऑप्शन आपने फिट कर रखा है, अगर आपके अकाउंट में पहले बैलेंस नहीं है, फिर से अगर आप उस कंडीशन पे आपका बैलेंस नहीं है, अगर आपका दोबारा पैसे कटते हैं फिर से रिटर्न पेमेंट चार्जेस के बीच में वहाँ पे चार सौ पचास रुपये का लग जाता है चार्जेस। कार्ड रिप्लेसमेंट करवाते हो तो आपको हंड्रेड रुपीज़ का चार्ज लगता है, प्लस में लेट पेमेंट की चार्जेस देखा जाए ओवरऑल मैंने जहाँ तक अपने वीडियो बनाई है free lifetime free credit card के बारे में, तो ओवरऑल देखा जाता है कि आपको तो बेनिफिट तो दे देता है, जो भी देना होता है देता है, लेकिन क्या है कि लेट पेमेंट जो चार्जेस वाली होती है ये चार्जेस आपको ज़्यादा कर देता है। जैसे कि देखिए लेट पेमेंट चार्जेस इस वाले क्रेडिट कार्ड में कि अगर आप हंड्रेड रुपीज़ से कम करते हो लेट पेमेंट तो आपका हंड्रेड रुपीज़ से कम का आपका पेमेंट है जो कि लेट हो गया तो कोई चार्जेस नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपका वही हंड्रेड रुपीज़ से ऊपर का है, हंड्रेड रुपीज़ से फाइव हंड्रेड रुपीज़ के बीच का अमाउंट, तो आपको हंड्रेड रुपीज़ का चार्ज लग जाता है लेट पेमेंट। ये ओवरऑल देखा जाए जितने भी lifetime free credit card है, ये जो क्रेडिट कार्ड आपको लेट पेमेंट अगर आप free credit card लेते हो तो आप ऑन टाइम पेमेंट करो, अगर आप यूज करते हो तो आपके लिए अच्छा होने वाला है। मैं आपको एक ऐसे वीडियो बनाने वाला हूं अपने चैनल्स पे कि आपके लिए कौन से परफेक्ट क्रेडिट कार्ड हो सकता है उसके बारे में, या आप कैसे एनुअली चार्जेस या कैसे बच सकते हो ये फ़ी एंड चार्जेस के बारे में। अगर आप चाहते हैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक की कैसे यूज करें, कैसे सारी चीज़ें, तो आप कमेंट कर देना, मैं आपको बना ज़रूर आपको बताऊंगा। या कोई डाउट अगर आपके पास होता है, कोई क्वेश्चन है जिस पे आपको वीडियो चाहिए होता है, तो आप हमें कमेंट कर देना, मैं आपको उस पर भी वीडियो बनाकर दूंगा। तो ये रही तो फ़ी एंड चार्जेस के बारे में। अब जानते हैं इस क्रेडिट कार्ड की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में जानते हैं। तो ये जो क्रेडिट कार्ड है, ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि ये जो क्रेडिट कार्ड सबसे पहले तो आपको एफडी पे मिल जाता है। फिक्स डिपॉजिट मिनिमम जो होनी चाहिए आपकी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की होनी चाहिए। अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का मिनिमम फिक्स डिपॉजिट करते हो तो आप इस क्रेडिट कार्ड को ले सकते हो। मिनिमम जो टेन्योर आपका मिलता है वो एक सौ अस्सी दिनों का आपको एफडी तो ज़रूर करवाना ही होगा। जब आप एफडी करवाते हो तो मिनिमम आपका एक सौ अस्सी दिन का एफडी आपका करता है, ठीक है। आप सैलरी बेसिस पे सैलरी ले पर्सन हो तो आप सैलरी बेसिस पे आपको कार्ड मिल जाता है। कार्ड टू कार्ड आप देखोगे तो आपको ये आपको fifty percent, fifty thousand rupees की कार्ड की लिमिट है, तो आप कार्ड टू कार्ड भी प्रोसेस करवा सकते हो इस क्रेडिट कार्ड को। लेकिन अगर आप बैंक में जाते हो और बोलते हो कि हमें कार्ड टू कार्ड, कार्ड को अप्लाई करने हैं, तो उस कंडीशन पे बैंक वाले जो है ना कार्ड टू कार्ड नहीं ये प्रोसेस करते हैं। अगर आप card to card credit card लेना चाहते हो तो किसी थर्ड पार्टी से जुड़कर आप वहां से कार्ड टू कार्ड प्रोसेस करवा सकते हो। तो ये रही आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब जानते हैं डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। ये जो क्रेडिट कार्ड अगर आप लेते हो तो वो क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं। ये जो डॉक्यूमेंट्स के लिए इसमें आपको अगर आप एफडी करवाते हो ओनली केवाईसी डॉक्यूमेंट्स लगभग रिक्वायरमेंट होते हैं। एक चीज़ यह है कि अगर आप एफडी करवाते हो तो एफडी के लिए तो आपको आईसीआईसीआई बैंक में अकाउंट ओपन करवाना होगा। अगर आप अकाउंट ओपन करवाना चाहते हो या अकाउंट पहले से है तो आपके लिए अच्छा कार्ड होने वाला है। तो ये रही डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड इन दिस इसमें क्रेडिट कार्ड में। अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को कैसे अप्लाई कर सकते हो, इसके लिए आपको डायरेक्ट जाना होगा। आप एस बी आई ब्रांच में जा सकते हो या एस बी आई के वेबसाइट पे Visit करके वहाँ से आप एफडी करवाओगे तो आपको वो एफडी के अगेंस्ट आपको कार्ड मिल जाता है, ठीक है। तो ये रही सारी इन्फॉर्मेशन इस क्रेडिट कार्ड के बारे में। अगर आप और भी इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो या कोई भी डाउट होता है, कोई क्वेश्चन पूछना होता है, तो हमें हमसे आप इन सारे प्लेटफॉर्म पे जुड़ सकते हो। हमारा जो Telegram channel है वो tech with shubham वन के नाम से है, जो कि आपको वहां से ज्वाइन हो सकते हो। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हो, tech with shubham के नाम से मिल जाएंगे। आपको Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, tech with shubham के नाम से ही होगा वहाँ पे भी। कैसे लगे कि आपको वीडियो ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल के बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए। मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Stay safe, take care.